हेलो गाइज, आज के इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने वाला हूं top three best in display fingerprint smartphones के बारे में। बेसिकली इस बार हमारा बजट पंद्रह हज़ार की बजाय बीस हज़ार तक जाने वाला है, यानी कि आप बीस हज़ार की रेंज में इन तीनों ही स्मार्टफोन्स में से किसी भी स्मार्टफोन को पिक कर पाओगे। कुछ हाइलाइट्स के बारे में बात करें तो यहाँ पर आपको एक पावरफुल प्रोसेसर मिल जाएगा, जिसके चलते आप अच्छा खासा गेमिंग कर पाएंगे। 108 मेगापिक्सल तक का तगड़ा कैमरा सेटअप मिलेगा, जिसके चलते आप 4K video record भी कर पाएंगे। साथ ही साथ आपको 120 हर्ट्ज वाला सुपर एमोलेड डिस्प्ले भी मिलने वाला है। तो अगर आप भी बीस हज़ार की कीमत में एक अच्छे स्मार्टफोन के साथ साथ in display fingerprint sensor का मजा लेना चाहते हैं तो डेफिनेटली ये वीडियो आप ही के लिए है। तो वीडियो को गाइस शुरू से लेकर लास्ट तक जरूर देखना। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। इस वीडियो में गाइज हमने तीन ही स्मार्टफोन्स को पिक करा है एंड ये तीनों के तीनों स्मार्टफोन्स अपनी जगह पर बेस्ट परफॉर्मेंस और बेस्ट स्पेक्स के साथ आते हैं। तो चलिए शुरुआत हम तीसरे स्मार्टफोन से कर लेते हैं। नंबर थर्ड पर गाइज हमने एक रियलमी स्मार्टफोन को पिक करा है एंड अगर गाइज आपका बजट बीस हज़ार ना होकर सत्रह से अठारह हज़ार के बीच भी है तब भी आप इस स्मार्टफोन को ग्रैब कर पाएंगे। Realme Narzo sixty five G हमारी इस लिस्ट में नंबर तीन पर है। चलिए चलकर इस स्मार्टफोन के बारे में थोड़ा डिटेल से जानते हैं और शुरुआत करते हैं इसकी परफॉर्मेंस से। यहाँ पर गाइज एक अच्छा गेमिंग कराने के लिए mediaTake dimensity 6020 का एक अच्छा चिपसेट मिलता है, जो कि सेवन नैनोमीटर पर बेस्ड होता है। साथ ही साथ आपको चार लाख तक का एंटुटू स्कोर मिल जाएगा, जिसके चलते आप अच्छा खासा गेमिंग कर पाएंगे। एंटुटू स्कोर आप एवरेज मान सकते हैं, बट आपको एक अच्छे गेमिंग करने में कोई भी खास इशू नहीं देखने को मिलेगा। बात करें कैमरे को लेकर तो यहाँ पर रियर साइड में डुअल कैमरा देखने को मिलता है, जिसमें से 64 मेगापिक्सल का प्राइमरी कैमरा एंड 2 मेगापिक्सल का डेप्थ सेंसर मिलता है। एंड अगर बात करें सेल्फी कैमरे को लेकर तो 16 मेगापिक्सल का सेल्फी शूटर मिल जाता है। यहाँ इस स्मार्टफोन के दोनों ही कैमरे से आप फुल एच डी क्वालिटी 30 एफ पी एस के साथ इजीली रिकॉर्ड कर पाएंगे। देखा जाए तो कैमरा क्वालिटी आपको एवरेज देखने को मिलता है, बट इसके प्राइमरी कैमरे में आप बाकी कैमरों से काफ़ी अच्छा क्वालिटी देख पाएंगे। बात करें डिस्प्ले को लेकर तो 6.43 इंचेस का full H D super AMOLED display मिलता है, जो कि 90 हर्ट्ज की रिफ्रेश रेट के साथ आता है। साथ ही इस डिस्प्ले पर आपको कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 5 का भी प्रोटेक्शन दिया जाता है। तो देखा जाए तो बजट के अकॉर्डिंग आपको एक अच्छा डिस्प्ले दिया जाता है, जिससे आप कंटेंट वॉचिंग में फुल मजे कर पाओगे। बैटरी को लेकर बात करें तो पाँच हज़ार एम एच की बड़ी बैटरी मिलती है, जिसको चार्ज करने के लिए 33 वाट का fast charger आपको बॉक्स के अंदर दिया जाता है। यहाँ इस स्मार्टफोन के कुछ एक्स्ट्रा फीचर्स भी हैं, चलिए एक नज़र उस पर भी डाल लेते हैं। तो यहाँ पर आपको 3.5 एम एम का जैक भी मिलता है, जो कि बहुत ही अच्छी बात है। दो फाइव जी सिम और एक मेमोरी कार्ड एक ही टाइम पर आप लगा पाएंगे। In display fingerprint sensor भी अवेलेबल रहता है एंड ये स्मार्टफोन एंड्रॉयड 13 पर रन करता है। फाइनली अब आते हैं प्राइसिंग के ऊपर। तो यहाँ पर आठ एक सौ अट्ठाईस वाले वेरिएंट के लिए आपको पूरे अठारह हज़ार और आठ दो सौ छप्पन वाले वेरिएंट के लिए आपको पूरे बीस हज़ार रुपये पे करने होंगे। तो आप अपने बजट के अकॉर्डिंग किसी भी वेरिएंट के साथ जा सकते हैं। एंड इस स्मार्टफोन से जुड़ा कोई भी सवाल आपके मन में हो तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखना। बाकी चलिए बढ़ते हैं हम अपने सेकेंड लास्ट स्मार्टफोन की तरफ।
पर दो पर लिस्ट किया गया स्मार्टफोन खास उन लोगों के लिए है जो अपना बजट अठारह हज़ार के पार एफर्ड ही नहीं कर सकते और इसी बजट के अंदर एक तगड़ी परफॉर्मेंस वाला स्मार्टफोन चाहते हैं, तो वो इस स्मार्टफोन को ज़रूर ट्राई कर सकते हैं। iQOO Z seven five G हमारे इस लिस्ट में नंबर दो पर है। चलिए चलकर इस स्मार्टफोन के बारे में थोड़ा डिटेल से जानते हैं और शुरुआत करते हैं इसकी परफॉर्मेंस से। तो यहाँ पर गाइज आपको mediaTake dimensity 920 का 5G चिपसेट मिलता है, जो कि 6 नैनोमीटर पर बेस्ड होता है। पाँच लाख तक का एंटुटू स्कोर मिल जाएगा, जो कि बहुत ही अच्छा है एंड आप एक तगड़े लेवल का गेमिंग ज़रूर यहाँ पर कर सकते हैं। कैमरे को लेकर बात करें तो यहाँ पर भी आपको रियर साइड में डुअल कैमरा देखने को मिलता है, जिसमें से 64 मेगापिक्सल का प्राइमरी कैमरा एंड 2 मेगापिक्सल का डेप्थ सेंसर मिलता है। एंड अगर बात करें सेल्फी कैमरे को लेकर तो 16 मेगापिक्सल का सेल्फी शूटर मिल जाता है। अच्छी बात यह है कि इसके प्राइमरी कैमरे में आईओएस का सपोर्ट होता है, जिसके चलते आप 4K video recording 30 FPS के साथ कर पाएंगे। चलिए अब थोड़ा और आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं इसके डिस्प्ले के बारे में। तो यहाँ पर आपको 6.38 इंचेस का फुल एच डी AMOLED display मिलता है, जो कि 90 हर्ट्ज की रिफ्रेश रेट के साथ एंड 360 हर्ट्ज के टच सैम्पलिंग रेट के साथ मिल जाता है। साथ ही आपको एक अच्छे कंटेंट वॉचिंग एक्सपीरियंस के लिए 1300 निट्स का एक तगड़ा ब्राइटनेस मिलता है। तो अगर आप आउटडोर में भी वीडियोस या मूवीज़ का मज़ा लेना चाहते हैं तब ये स्मार्टफोन आपके लिए बिल्कुल परफेक्ट रहेगा। बैटरी को लेकर बात करें तो 4500 एम एच की बड़ी बैटरी मिल जाती है, जिसको चार्ज करने के लिए 44 वॉट का fast charger आपको बॉक्स के अंदर दिया जाता है। अगर आप नोटिस करें तो यहाँ पर बैटरी बैकअप थोड़ा सा कम है, बट आपको फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट मिलता है, जिससे आप बहुत ही कम टाइम में अपने इस स्मार्टफोन को फुल्ली चार्ज कर पाएंगे। एक्स्ट्रा फीचर्स को लेकर बात करें तो यहाँ पर भी आपको 3.5 एम एम का जैक मिलता है, एक सिम और एक मेमोरी कार्ड इंसर्ट कर पाएंगे, यानी आपको यहाँ पर हाइब्रिड कार्ड स्लॉट दिया जाएगा। In display fingerprint sensor भी रहता है एंड ये स्मार्टफोन एंड्रॉइड 13 पर रन करता है। चलिए अब बात करते हैं प्राइसिंग को लेकर। तो इसके छः एक सौ अट्ठाईस वाले वेरिएंट के लिए आपको पूरे अठारह हज़ार रुपये पे करने होंगे। एंड इस स्मार्टफोन से जुड़ा अगर आपके मन में कोई भी सवाल हो तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखना। बाकी चलिए बढ़ते हैं हम अपने फाइनल स्मार्टफोन की तरफ। नंबर वन पर लिस्ट किए गए स्मार्टफोन में काफ़ी इंटरेस्टिंग स्पेक्स दिए गए हैं, जिन्हें देखकर आप भी हैरान हो जाओगे। इन्फिनिक्स जी टी टेन प्रो हमारे इस लिस्ट में नंबर वन पर है। चलिए चलकर इस स्मार्टफोन के बारे में थोड़ा डिटेल से जानते हैं और शुरुआत करते हैं इसकी परफॉर्मेंस से। तो यहाँ पर गाइस आपको mediaTake dimensity 8060 का एक फाइव जी चिपसेट मिलता है, जो कि सिक्स नैनोमीटर पर बेस्ड होता है। साथ ही आपको छः लाख सत्तर हज़ार तक का एंटुटू स्कोर भी यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। तो देखा जाए तो पिछले दोनों ही स्मार्टफोन से एंटुटू स्कोर यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा इंप्रूव किया गया है, तो आप एक ज़बरदस्त गेमिंग का मज़ा आप यहाँ पर ज़रूर ले पाएंगे। कैमरे को लेकर बात करें तो यहाँ पर आपको रियर साइड में ट्रिपल कैमरा सेटअप मिलता है, जिसमें से 108 मेगापिक्सल का प्राइमरी कैमरा टू मेगापिक्सल का मैक्रो कैमरा एंड टू मेगापिक्सल का डेप्थ सेंसर दिया जाता है। एंड अगर बात करें सेल्फी कैमरे को लेकर तो 32 मेगापिक्सल का सेल्फी शूटर दिया गया है। अच्छी बात यह है कि इसके रियर कैमरे से आप 4K 30 FPS के साथ साथ सेल्फी कैमरे से 2K video 30 FPS के साथ रिकॉर्ड कर पाएंगे। तो देखा जाए तो बहुत सारे ऐसे स्मार्टफोन्स जिनके प्राइमरी कैमरे से इतना अच्छा क्वालिटी नहीं मिलेगा, उतना तो आपको इसके सेल्फी कैमरे से ही मिल जाएगा। ओवरऑल आपको कैमरे से कोई भी शिकायत देखने को नहीं मिलने वाली है। डिस्प्ले को लेकर बात करें तो 6.67 इंचेस का फुल एच डी AMOLED display मिलती है, जो कि 120 हर्ट्ज की रिफ्रेश रेट के साथ एंड 360 हर्ट्ज के टच सैम्पलिंग रेट के साथ मिल जाती है। साथ ही आपको एक अच्छी कंटेंट वॉचिंग के लिए 900 निट्स का एक अच्छा ब्राइटनेस भी दिया जाता है। ब्राइटनेस को यहाँ पर एक मिड रेंज में रखा गया है। ओवरऑल ये डिस्प्ले आपको कंटेंट वॉचिंग या गेमिंग में दोनों ही जगह आपको अच्छा परफॉर्मेंस निकाल कर दे सकती है। बैटरी को लेकर बात करें तो पाँच हज़ार एम एच की मैसिव बैटरी आपको यहाँ पर मिल जाती है, जिसको चार्ज करने के लिए 45 वाट का फास्ट चार्जर आपको बॉक्स के अंदर मिलता है। यहाँ इस स्मार्टफोन के कुछ एक्स्ट्रा फीचर्स भी हैं, चले उन्हें भी देख लेते हैं। तो यहाँ पर भी आपको थ्री पॉइंट फाइव एम का जैक दिया जाएगा, डुअल स्टीरियो स्पीकर्स मिलते हैं जिससे वॉल्यूम परफॉर्मेंस भी इंप्रूव हो जाएगा। दो सिम और एक मेमोरी कार्ड एक साथ इंसर्ट कर पाएंगे। in display fingerprint sensor भी रहता है एंड ये स्मार्टफोन एंड्रॉयड 13 पर रन करता है। फाइनली प्राइसिंग पर आते हैं तो अभी के टाइम में इसके आठ दो सौ छप्पन वाले वेरिएंट के लिए आपको इक्कीस हज़ार रुपये पे करने होते हैं। जी हाँ, सही सुना आपने, इस स्मार्टफोन को ग्रैब करने के लिए आपको बीस हज़ार नहीं बल्कि इक्कीस हज़ार रुपये पे करने होते हैं। लेकिन अगर आप ऑफर वगैरह अप्लाई कर देते हैं तो यही स्मार्टफोन आपको बीस हज़ार की कीमत में भी मिल सकता है। अगर आप चाहते हैं कि स्मार्टफोन के किसी भी स्पेक्स में आपको कॉम्प्रोमाइज़ ना करना पड़े तो डेफिनेटली ये स्मार्टफोन आप ही के लिए है। तो यही थे गाइज अभी के टाइम में आने वाले top three best in display fingerprint smartphones जो आपको बीस हज़ार की कीमत के आसपास मिल जाते हैं। एंड जाते जाते गाइज आप सभी से एक सवाल ज़रूर करना चाहूँगा, अगर आपको इन तीनों में से कोई एक स्मार्टफोन सेलेक्ट करना हो तो आप इनमें से कौन सा स्मार्टफोन चूज़ करना ज़्यादा पसंद करेंगे? कमेंट सेक्शन में अपनी राय ज़रूर देना। बाकी मेरा ओपिनियन तो ये है कि मैं तो इस फर्स्ट स्मार्टफोन के साथ ही जाना पसंद करूंगा। बाकी आप अपना फीडबैक ज़रूर देना। एंड वीडियो आपको पसंद आया हो तो वीडियो को ज़रूर लाइक करना, चैनल पर अगर नए हो तो सब्सक्राइब करने के साथ बेल आइकन को ऑल पर ज़रूर प्रेस करना ताकि आने वाले वीडियोस भी आपको मिलते रहें। चलिए मैं मिलता हूँ इंटरेस्टिंग नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।